नमस्कार एस्टीव न्यूज में आपका स्वागत है इस समय की तस्वीरे आप देख सकते हैं इस समय हमारे साथ मोजूद है मैट्रिक का एक छात्र जिहां जो सिभर जिले में तीसरा अस्थान लाया है जी हाँ हम इनसे बाचित करेंगे कि इनके पीछे क्या संगहर छिपा हुआ है जी हाँ आप देख सकते हैं तस्वीरे एक मैट्रिक का छात्र है एक छोटा सा छात्र और अपनी संगहर्स के बदौलत इतना नमबर लाया है नमबर कभी हम बाचित करेंगे सब पहले हम इनके संगहर्स के बारे में बता दे ये एक पिप्राधी परखंचेतर के मिसोड़ा एक छोटे से गाउं के रहने वाले युवक है जो अपने संगहर्स के बदौलत मैट्रिक में जीलास्तरिये तीसरे अस्थान पाया है हम इसे बाचित पहले कर लेते हैं सबसे पहले हम आपका सुब नाम जाना चाहेंगे मेरा नाम हुआ मोमद अर्मान आपको कितना टूटल नमबर कितना आया है 464 आया हुआ है देख लिजे 464 नमबर आया है इनको यह मैट्रिक का छात्र है और यतना कम उमर का छात्र यूं हम कहले कि जहां पर लड़किया जीला टोपर होती है मगर इस बार एक छोटे से गाउं का एक छोटा बच्चा मिसोणा गाउं का रहने वाला मैट्रिक का छात्र में बेहतर अंक लाया यूं कहले जीले में तीसरा अस्थान प्राप्त किया है कि कैसे आपने था पड़ा क्योंकि जितने भी आगे नौवी के छात्र है जो दसवी में जाएंगे वो भी इस तरीके से तैयारी करें कि उनको भी आगे चलकर अच्छे माक्स ला चके कैसे आपने था पड़ा किन लोगों का गाईडलाइन आपको मिला था कितने देर था पड़ा सिए सब चीज हमारे दर्सकों को बताईए मैंने पहले कोचिंग जोईन किया सिवेसर जो पिब्रारी है और वहाँ पे मैंने डेली जाना किया एक वी एक वी दिन अश्रेंट नहीं किया और मैंने शुड़ू सरी प्रहाईग पर फोकस किया तेंद का पुरा ही साल बर जोईन पूरा ध्यान दिया और मेरे घर के भी सबसे ज़्यादा यह वह जीए चुन जी यह पापा होंगे आपको लगता हुआ कि आपके पढ़ाई में सबसे ज़्यादा है या मारकदरशन कहें उन लोग का सबसे ज़्यादा हुआ होगा नाम बताईएगा जरूर जी मेरे अंकल हाथ जो आश्री की कुवाल वह भी यहांदि मेरा बहुत ख्याल लगती थी और बाहर मेरे अबबू रहते हैं, जो बाहर कमाते हैं और रुपया फेजते हैं जिसे की हमारा घर चलता है आप कितने घंटे रास्त रात में स्टडि करते थे या सुबा में पढ़ते थे चितने दिर आपका स्टड़ी होता था लगवग मैं डेली 11-12 गंड़ पढ़ता था और रात को लगवग 11 बज़े तक पढ़ते थे और उसके बाद खाना पीना खाते थे उसके बाद शो जाते थे और मोर्णिंग में फांच बज़े उठ जाते थे आप कौन से कोचिंग से रहेंगे कोचिंग में कितने देर मतलब स्टड़ी होते होगे कोचिंग से आने के बाद आप क्या करते होंगे घर पर दोस्तों के साथ क्या टाइम बिताते होंगे इस सब सारी चीज बढ़ाए आपका कौन साबजेक्ट जो ऐसा है जो आपका पसंदीदा था, जिसमें आपने अच्छा ग्रोथ किया, अच्छा माक्सला है मेरा मैथ सबसे अच्छा था, जिसमें मैंने मैथ में अच्छा नंबर पाया तो क्या आगे का आपका ख्याल है, क्या आप डॉक्टर बनिए गा, इंजिनियर बने गा एक उमीद होगी, एक उमीद को लेकर हर लोगों का एम होता है कि हम ऐसे त्यारी करें, अच्छा नंबर आता है, डॉक्टर बने, इंजिनियर बने, क्या आप बनना चाहते हैं, क्या गाउं का नाम क्या रौसन करना चाहते हैं? आगे चल कर, मैस लेकर, इंटर्वे मैस लेकर और उपियोची करना चाहता हूं, तो आप तस्वीरे देख सकते हैं, एक मिसवड़ा गाउं जो जीले में सबसे छोटा गाउं कहा जाता है, छोटा गाउं इसलिए हम कर रहे हैं कि एक सीवर जीला ही, एक छोटा जीला कहा जाता है, उसी जीला के अंदर पिप्राडी परकंट चेत्र के मिसवड़ा गाउं परता है, वहीं का एक छोटा सा छात्र अपनी संघर्ष के तोर पर मैट्रिक में जीले में तीसरा अस्थान पाया है, और उमीद देखिए, इनका मारकदर्सन, इनके अंकल के द्वारा, इनके चा चात्र नए नए उभर रहे हैं, छात्रों का अच्छा रिजल्ट आ रहा है, छात्र पढ़ने के तरफ आकर्शन हो रहे हैं, छात्रों का ज्यादा तर जो चात्र पास हुए हैं, लोग ज्यादा तर अब डॉक्टर इंजिनियर से लेकर, अब यूपीएसी को लेकर बात करन मैं साइकल से स्कूल जाता था हूँ और यहां से लगवाग तीन किलोमेटर है, जो कलावत जीयलाल है, अथी अंबक उठी, उसी में मेरा एडमिसन था, और वही मैं तेन्थ में एडमिसन लिया था, उसी से मैं पढ़ने जाता था, और वही से मैं पास हुए हूँ चलिए धन्डवाद तो पूरी तस्वीरे आप देख सकते हैं, छातरों ने क्या कहा है, एक मेट्रिक के छातर का क्या उमीद है, बेहतर अंक लाया है थे कि संघर्स सबसे पहले चुपा होता है, इस छातर ने भी अपना संघर्स किया है, चाचा और पिता जी का, काफी उनक के तोर पर यूं कह लिजे कि अगर कोई विद्यार्थी, अगर संघर्स करता है, अच्छा नंबर लाता है, इन्हों ने भी वही किया, अपने संघर्स के बदौलत मार्क दर्सन को लेकर अच्छा नंबर आया, और काफी स्राहनिया बात ये कही जाएगी, कि अब ये UPC के त अहम रोल होता है, उसी कड़ी में अर्मान की दादी जी है, हम उनसे भी बाचीत कर लेते हैं, क्योंकि बच्चों पर खास जो परिवार का ध्यान होता है, उसको लेकर हम बाचीत करेंगे, क्योंकि अब आपका पोता, UPC का तयारी करने के लिए बोल आया है, मैट्रिक में अ अमीर परिबार नहीं है, यह हम लोग कहते हैं कि आप लोग क्या दया है, आप लोग दया से उसको निका लिए, क्या कहना चाहिएगा आप अपने पोता को, पोता आपका बहुत जीला में तीसरा अस्थान आया है, जो एक मिसोड़ा गाउं, एक जीला ही छोटा है, रूसी क जीला में तीसरा अस्थान में आया है, इसके भी से पर आप क्या कहना चाहिएगा अपने पोता के बारे में? लेकिए खासकर कि बच्चों में चाचा और पिता जी का और परिवारवालों का जो हम लागतार आपको बताते कि हम रोल होता है, तो सबसे पहले अर्मान आपके पिता जी का नाम बताएगे, वो क्या करते हैं और कितना उनका योगदान था आपके स्टड़ी में? मेरे पिता जा का नाम मौमझ मनाजीर हुआ, जो देली रहते हैं और वहां काम करते हैं और बहुत मेहनत करके रुपिया कमाते हैं। कि अधर से उधर करते हैं और अच्छा से पढ़ते हैं अच्छा यहां से जो नवी के चातर है वो इस बार दस्वी में जाएंगे उन बच्चों के लिए क्या आपका संदेश होगा क्या कहिएगा उन बच्चों को कि आप कैसे study करें और और कैसे पढ़े कि मेरे जैसा उत्रा नंबर ला सके उन बच्चों को मा यही कहना चाहता ह Hour लोग ध्यान से पढ़े लास्ट में भी रिविजन दो-तीन बड़ करें क्योंकि अच्छा नमबर लाने के लिए जरूरी था अच्छा नमबर लाने के लिए जया है में कह रहा था कि मेरा नमबर सही आएगा मैं जान रहा था कि बहुत अच्छे से लिखा थे और मेहुत मेहनत करके पल सब्झॉतीज है इसलिए कि में अचलां तरह थी अर्मान से देखा आपने चात्र करेंदें कि अर्मान के अगरम बात कहे उन्होंने अपने संगर्स के बदोलत जब अपना पेपर मेट्रिक का एक्जाम दिया तो उसमें उनको अभास हो चुका था कि मैं जिले में अच्छा नम्मर लाऊंगा और अपने गाउं का नाम रोशन करूंगा तो सिभर से आप देख रहे हैं आक कि प्राजा की रिपोर्ट